स्थल मार्ग में भी अब हम देखते हैं कि स्थल मार्ग का महत्व क्या है। भाई अभी वर्तमान समय में जो सबसे ज़्यादा यूज़ होता है, ज़्यादा सबसे ज़्यादा उपयोग में आता है, वो आपका स्थल मार्ग है और उसकी सार्थकता ही हमको अधिक देखने को मिलती है, क्योंकि हम जो है वायुयान या हर जगह हमको जल मार्ग का हम चयन नहीं कर सकते हैं। स्थल मार्ग में हमको, हम इसको कहते हैं कि ये उत्पादक के दरवाजे से उपभोक्ता के दरवाजे तक चीज़ों को पहुंचाता है। मतलब हमको डोर टू डोर वाली सुविधा जो है इसमें देखने को मिलती है। साथ ही साथ स्थल मार्ग में जो है हमें खर्च जो है बहुत कम खर्चीला होता है। हम इसका रख रखाव अच्छी तरह से कर सकते हैं, चीज़ों को आसानी से उसकी ढुलाई की जा सकती है, मतलब एक स्थान से उसको दूसरे स्थान तक, उसकी पहुंच तक हम उसको ले जा सकते हैं। इसलिए स्थल मार्ग जो है वो सबसे ज़्यादा उपयोग में आने वाला है। अब हम देखते हैं कि स्थल मार्ग के अंतर्गत भी हम जो उसमें उपयोग में आता है सड़क या सड़क मार्ग की हम बात करते हैं। अच्छा, अभी हमने स्थल मार्ग की बात की थी और हमने देखा था कि जब हम मनुष्य के विकास के साथ साथ वर्तमान युग तक जो पहुंच गए हैं, स्थल मार्गों का ही सबसे अधिक जो है उपयोग किया जाता था। चाहे जब वो मनुष्य वाहक का कार्य करता हो, उसके बाद फिर हम देख, हमने देखा कि पशु जो है वो सामान को लाने ले जाने का या व्यक्तियों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने का कार्य करते थे। और उसके बाद फिर हमने ये देखा था कि जैसी अट्ठारहवीं शताब्दी में भाप के इंजन का आविष्कार हुआ और इसने एक चमत्कारिक जो है परिवर्तन लाया औद्योगिक विकास की दिशा में और दशा में भी, है ना। तो हमने क्रमशः देखा कि विकास के मार्ग में हम बढ़ते गए और यही जो है वो हमारे स्थल मार्ग, ये मतलब सभी में हमने देखा कि हम अधिकतर जो है वो स्थल मार्ग का उपयोग हमने किया था। अब हम ये देखते हैं कि स्थल मार्ग भी जो है हम सभी स्थानों पर, मतलब हम अपने पृथ्वी पर भी, चाहे हम किसी भी महाद्वीप या किसी देश में, पर्टिकुलर देश में भी जाएं, तो सभी स्थानों पर हमको एक समान ना तो सड़कें मिलेंगी ना रेल मार्ग मिलेंगे। तो इनमें भी हमको भिन्नता देखने को मिलती है। भिन्नता मतलब कैसे कि कुछ फैक्टर्स जो हैं इनको प्रभावित करते हैं, इनके निर्माण को प्रभावित करते हैं। तो ये कौन-कौन से फैक्टर्स हैं, आइए देखते हैं।
मुख्य रूप से हम देख रहे हैं यहाँ पर तीन फैक्टर्स जो हैं वो इसको प्रभावित करते हैं। नंबर वन है भौगोलिक, फिर आर्थिक और उसके बाद फिर राजनैतिक। तो पहले हम देखते हैं भौगोलिक कौन-कौन से भौगोलिक कारक हैं या तत्व हैं जो स्थल मार्ग के निर्माण को प्रभावित करते हैं। उसमें भी हम देख रहे हैं कि पहला जो है हमारा धरातल। आ, किसी भी स्थान का जो धरातल है वो सड़क और रेल मार्ग का जो विकास है वहाँ पर उसको प्रभावित करता है। अगर आ, कहीं भी हम देखेंगे समतल मैदानी क्षेत्र, आप हम अपने उत्तर भारत में ही चले जाएं तो हम देखेंगे कि वहाँ पर हमको सड़कों का एक जाल बिछा हुआ देखने को मिलता है, क्योंकि वो समतल मैदानी क्षेत्र है। तो मैदानी क्षेत्र में क्या होगा कि उबड़ खाबड़ ज़मीन नहीं होती है, समतल सतह होती है। तो हमें चाहे वो रेल मार्ग का विकास करना हो या फिर सड़क मार्ग का विकास करना हो, वो हमें बहुत कम खर्चीला पड़ता है और साथ ही साथ जो है वो इसका निर्माण भी बहुत आसान होता है। तो इसलिए हमको मैदानी क्षेत्र में, जहाँ पर भी मैदानी क्षेत्र होंगे वहाँ पर हमें सड़क और रेल मार्ग का विकास अधिक मिलेगा। और जो उबड़ खाबड़ क्षेत्र हैं, उबड़ खाबड़ क्षेत्रों में अपेक्षाकृत हमें सड़कों का विकास तो एक बार हम जो भूमि है या पठारी क्षेत्र है उनको काट छाट कर वहाँ पर सड़कों का जो है वो विकास कर लेंगे। अपने हम दक्षिणी पठारी क्षेत्र में ही देखते हैं, हमारे पूरे प्रायद्वीपीय भारत जो है वो एक पठारी क्षेत्र है, लेकिन वहाँ पर भी हमको लंबी लंबी जो है वो सड़कें देखने को मिलती हैं लंबी दूरी की। लेकिन बहुत ज़्यादा यदि हम दुर्गम पठारी क्षेत्र में चले जाएं या दलदली क्षेत्र में, जैसे आप कांगो बेसिन में, अमेज़ान बेसिन में चले जाएं, है ना, हिमालय के बहुत जो ऊंचे ऊंचे पर्वतीय क्षेत्र हैं, ऊंची चोटियां हैं, वहाँ पर तो असंभव सी बात है कि वहाँ पर हम ना तो सड़क मार्ग का विकास कर सकते हैं और ना ही हम किसी भी प्रकार की रेल लाइन जो है वो बिछा सकते हैं। तो आ, कुछ पर्वतीय क्षेत्रों में भी हमने थोड़ी देर पहले बात भी की थी कि यदि हम उत्तराखंड की तरफ चले जाएं तो हमें रोप वे या ऐसे ही जहाँ बहुत सारी जगहों पे हमको अभी ये एक नवीनतम जो है तकनीक विकसित की गई है परिवहन के लिए दुर्गम पठारी या पहाड़ी क्षेत्रों में पहुंचने के लिए। अब इसके साथ ही हम देखते हैं जलवायु की बात करेंगे तो जलवायु भी जो है वो बहुत हद तक आ, किसी भी स्थल मार्ग के निर्माण को प्रभावित करती है। जैसे हम आ, पूरे उत्तर में चले जाएं, साइबेरिया का जितना उत्तरी क्षेत्र है तो बहुत ठंडा क्षेत्र है वो, और बहुत ठंडा क्षेत्र होने के कारण वहाँ पर लगातार जो स्नोफॉल, हिमपात की जो है वो स्थिति बनी रहती है। तो वहाँ पर भी हम रेल मार्ग रेल मार्ग का विकास बहुत अच्छी तरह से नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर पटरियों पर जो है हिमपात होने के कारण बर्फ़ की एक चादर बिछ जाती है, सड़कों पर भी वो चादर बिछ जाती है। फिर वो बहुत खर्चीला होता है कि आए दिन उसको साफ़ करना और फिर उसके उसकी मरम्मत और रख-रखाव में भी हमें बहुत खर्च आता है। तो जो सम जलवायु वाला क्षेत्र है वहाँ पर हमें रेल मार्ग और सड़क मार्ग का विकास जो है वो अधिक देखने को मिलेगा। ना ही हम यदि किसी मरुस्थलीय क्षेत्र में चले जाएँ तो मरुस्थलीय क्षेत्र में भी हम देखते हैं कि वहाँ पर रेल की पटरियों में या सड़कों पर धूल का जो गुबार है, है ना, आए दिन एक धूल की मोटी सी परत, रेत की मोटी सी परत जो है वो बिछ जाती है। तो फिर से उसको मेंटेन करने के लिए उसे वहाँ से हटाना, ये जो है वो बहुत हमारे लिए खर्चीला और श्रम वाला कार्य हो जाता है। तो हम ये देखेंगे कि जो सम जलवायु वाले क्षेत्र हैं वहाँ पर इन दोनों परिवहन के मार्गों का विकास हमको अधिक देखने को मिलेगा। अब साथ में हम देखते हैं कि तीसरी जो बात है जनसंख्या, जनसंख्या प्रभावित करती है। जिस क्षेत्र या प्रदेश की जनसंख्या जहाँ पर अधिक होगी, अधिक लोग निवास करेंगे, तो नेचुरली है कि वहाँ पर के जो रह रहे लोग हैं वहाँ पर उन्हें दैनिक जीवन की आवश्यकताओं की अधिक आवश्यकता होगी। उसके साथ ही साथ उनके परिवहन के लिए उन्हें एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना होगा। तो इन सभी कार्यों के लिए जो है वहाँ पर परिवहन का साधन उस स्थान पर अधिक विकसित होता है। और जहाँ पर हम देखेंगे कि जनसंख्या कम मिल रही है वहाँ पर अपेक्षाकृत परिवहन के साधन हमें कम विकसित देखने को मिलेंगे। तो ये हो गई, ये हो गए आपके भौगोलिक कारक। फिर हम देखते हैं दूसरा आर्थिक कारक, या इसके निर्माण को प्रभावित करेगा आर्थिक कारक। इसमें आर्थिक कारक में हम देखते हैं कि आर्थिक विकास, पहला आर्थिक विकास की भी किसी भी क्षेत्र या देश का जो आर्थिक विकास है जितना अधिक होगा, जितना अधिक वो आर्थिक रूप से विकसित होगा, वहाँ पर हमको परिवहन के साधन भी उतनी ही विकसित अवस्था में मिलेंगे। एग्जाम्पल के लिए हम पूर्वी संयुक्त राज्य अमेरिका को देख लेते हैं या पश्चिमी यूरोप के जो देश हैं, चाहे हम जर्मनी की बात करें, नॉर्वे की बात करें, इन सभी ब्रिटेन की बात करें, तो इन सभी क्षेत्रों में हम देखेंगे कि हमको ये आर्थिक विकास की दृष्टि से बहुत विकसित क्षेत्र हैं या हम इन्हें विकसित देशों की श्रेणी में लेकर आते हैं। तो यहाँ पर आर्थिक विकास अधिक है, मतलब नगरीकरण भी उतना ही अधिक है, औद्योगिकरण भी उतना ही अधिक है। तो नगरीकरण हो या औद्योगिकरण हो, दोनों ही इसमें हमें परिवहन के साधन की जो है उपलब्धता होनी ही चाहिए, तभी वो देश जो है वो इस क्षेत्र से इस तरीके से विकसित हो पाया है कि वो आर्थिक विकास की चरम अवस्था तक पहुँच चुका है और वो विकसित देश जो है वो कहला रहा है। तो इसलिए हमने अभी देखा, आप आप सामने देख भी रहे होंगे कि जो पश्चिमी यूरोप है और संयुक्त राज्य अमेरिका, यहाँ पर हमको पूरी तरह से सड़कों का जाल और रेल मार्गों का जाल एक बिछा हुआ दिख रहा है या वो पूरी तरह से विकसित रूप में है।
अब हम दूसरा देखते हैं व्यापारिक उन्नति। व्यापारिक उन्नति हमने कहा कि आ, कोई भी व्यापारिक जो केंद्र होता है, कोई देश, कोई भी देश जो व्यापारिक केंद्र हो रहा है तो वहाँ पर किसी भी वस्तुओं या पदार्थों का एकत्रीकरण हो रहा है, मतलब वहाँ से जो तैयार माल है वहाँ पर लाए जा रहे हैं और वहाँ से फिर उसको पूरे विश्व के अलग-अलग बाज़ारों में वहाँ से पहुँचाए जाएँगे। तो कोई भी देश जो व्यापारिक रूप से प्रगति कर रहा है या उन्नतशील है तो वहाँ पर भी हमें जो परिवहन का साधन जो है अधिक देखने को मिलता है। या मैं ये कहूँ कि कोई भी व्यापारिक केंद्र जो है वो वहाँ पर परिवहन का जाल उतना ही अधिक जो है विकसित होता है, चाहे वो सड़क मार्ग हो या फिर वो रेल मार्ग हो या फिर वायु मार्ग हो। हम अपने किसी भी बंदरगाह की स्थिति को देख लेते हैं। बंदरगाह भी हम देखेंगे कि वहाँ से अंतर्राष्ट्रीय व्यापार किए जा रहे हैं, जल मार्ग के द्वारा दूसरे स्थान पर ले जाया जा रहा है सामान को या पदार्थों को, व्यक्तियों को। मुंबई बंदरगाह देख लेते हैं हम, विशाखापट्टनम देख लेते हैं। हम अपने देश में ही किसी भी अलग-अलग बंदरगाह को हम ले लें, वहाँ पर से वो जल मार्ग से तो जुड़ा ही हुआ है और उसके साथ ही साथ वो देश के अंदर वो सड़क मार्ग और रेल मार्ग, मतलब मुख्य मुख्य नगरों और महानगरों से द्वा, के द्वारा उसका जुड़ाव है, किससे? सड़क मार्ग से और रेल मार्ग के द्वारा। तो व्यापारिक उन्नति भी जो है वो एक प्रमुख फैक्टर है, प्रमुख कारक है जो परिवहन या स्थल मार्ग में, स्थल मार्ग के जितने भी परिवहन के साधन हैं उसको विकसित करने में। उसके बाद हम नेक्स्ट देखते हैं औद्योगिक उन्नति। औद्योगिकरण अभी भी हमने बात की, हर इसमें हम बात करें हर पॉइंट पे कि कोई भी देश जितना औद्योगिक विकास करेगा, जहाँ पर औद्योगिकरण की अवस्था जितनी उच्चतम स्तर पर होगी, नेचुरली है कि वहाँ पर कच्चा माल उपलब्ध कराना होगा, कच्चा माल फिर तैयार माल को अलग-अलग क्षेत्रों में पहुँचाना होगा, श्रम की आवश्यकता होगी। श्रम की आवश्यकता के साथ-साथ ये सभी चीज़ों के लिए, चाहे वो ऊर्जा हो चाहे पानी हो, पानी में भी हम बोल रहे हैं ना कि हमें बात की थी कि लिक्विड या ऊर्जा के रूप में हमें नेचुरल गैस की ज़रूरत है, तो वो पाइपलाइन के द्वारा लाई जाएगी। तो इन सभी के लिए हमें परिवहन का साधन जो है वो वहाँ पर विकसित रूप में देखने को मिलता है। तो हमने देखा कि आर्थिक कारक के अंतर्गत तीन थे, आर्थिक विकास, व्यापारिक उन्नति और तीसरा हमने देखा औद्योगिक विकास की अवस्था। अब हम बात करते हैं राजनैतिक जो फैक्टर है या राजनैतिक कारक जो है वो भी आ, बहुत हद तक वहाँ पर किसी भी क्षेत्र में परिवहन के विकास में सहायक होते हैं या उसके लिए उत्तरदायी होते हैं। इसके लिए हम देखते हैं, पहला है शासन की सुविधा। किसी भी देश में, प्रदेश में, राज्य में आप चले जाइए, वहाँ का जो प्रशासन है वो बहुत अच्छी तरह तभी चलेगा या वहाँ पर शासन किया जाएगा जब वो उस क्षेत्र की राजधानी से कनेक्टिविटी हर क्षेत्र की ज़्यादा से ज़्यादा हो। तो कोई भी जो शासन करने वाला है, जहाँ पर भी जिसका भी शासन चल रहा है, वो हद तक ये प्रयास कर, करते हैं कि अपनी शासन को या शासन व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने के लिए उसकी कनेक्टिविटी जो है उस राजधानी क्षेत्र से बहुत अच्छी तरह से सभी जगहों से, सभी क्षेत्रों या प्रदेशों से हो, ताकि शासन का जो संचालन है वो अच्छी तरह हो पाए। इसके बाद हम देखते हैं राष्ट्रीय एकता। राष्ट्रीय एकता भी इससे बहुत हद तक प्रभावित होती है कि परिवहन के साधन के द्वारा ही हम एक स्थान से दूसरे स्थान, एक राज्य से दूसरे राज्य या एक देश से दूसरे देश तक प्रवास कर पाएँगे या वहाँ पर आ जा पाते हैं, कन्वर्सेशन कर पाते हैं, एक दूसरे से मिलजुल पाते हैं और एक दूसरे की सभ्यता और संस्कृति को जान पाते हैं। और जितना अधिक हम एक दूसरे की सभ्यता और संस्कृति से परिचित होंगे, हम में एकता की भावना उतनी ही ज़्यादा होगी। तो ये भी एक बहुत प्रमुख फैक्टर है। फिर तीसरा हम देखते हैं सुरक्षा। तो सुरक्षा में हम देखते हैं कि आप बॉर्डर क्षेत्र में चले जाइए, हाँ, जैसे कि आपका चीन और भारत की सीमा है या पाकिस्तान भारत की सीमा है, है ना? तो वहाँ पर जितने भी जो सैनिक तैनात होते हैं देश की सुरक्षा के लिए, तो सुरक्षा के दृष्टिकोण से भी ये कोशिश की जाती है कि उन सीमा क्षेत्रों तक परिवहन के साधन बहुत अधिक मात्रा में और सुचारू रूप से उपलब्ध हो पाएँ, ताकि उन सैन्य क्षेत्रों में या सैन्य ठिकानों तक खाने पीने की या अस्त्र शस्त्रों की या जितनी भी ज़रूरत की जो सामान है वो उनको वहाँ तक उपलब्ध कराई जा सके। तो सुरक्षा भी जो है वो एक बहुत प्रमुख फैक्टर है स्थल मार्ग के विकास के लिए। अब हम स्थल मार्ग के, ये तो हो गया निर्माण के तत्व की हमने बात की कि कौन-कौन से फैक्टर हैं जो स्थल मार्ग के विकास को प्रभावित करते हैं। अब इन स्थल मार्गों में भी हम देखते हैं, बात करते हैं पहले सड़क मार्ग की। हमने कहा था कि स्थल मार्ग के अंतर्गत सड़क मार्ग, रेल मार्ग और आपकी जो पाइपलाइन है या रोप वे हैं, ये इसके अंतर्गत आते हैं। तो पहले बात करते हैं हम सड़क मार्ग की।
सड़क मार्ग जो है वो सबसे ज़्यादा उपयोग में लाया जाने वाला परिवहन का मार्ग हम कह सकते हैं, जिसमें परिवहन के साधन जो है, चाहे वो हम बाइक कह लें, ट्रक कह लें, बसें कह लें, ये सारी जो है वो उसमें दौड़ती हैं, है ना। अब ये कितने प्रकार के होते हैं, इसको भी हम प्रकार में विभाजित कर लें इसके निर्माण के आधार पर। तो एक कच्ची सड़कें होती हैं और दूसरी पक्की सड़कें होती हैं। कच्ची सड़कें जो हैं हम जिनको पगडंडियों के के नाम से भी जानते हैं, है ना। तो ये आपको अधिकतर कोई किसी भी विकासशील जो देश होते हैं उनके ग्रामीण क्षेत्रों में इनको इनकी जो अधिकता है वो बहुत अधिक मात्रा में हम कहीं भी देख लें तो इस टाइप की सड़कें हमको देखने को मिलेंगी। लेकिन आ, हम पक्की सड़कों की बात करेंगे तो पक्की सड़कें जो हैं वो किसी भी प्रकार से कंकड़ पत्थर या कंक्रीट इन सभी से या कोल तार से बनाई जाती हैं। आपने डामर रोड सुना ही होगा, है ना, जिसको कि हम कोलतार की सड़क कहते हैं। और अभी तो और इनके निर्माण में निरंतर इनकी क्वालिटी में और प्रगति की जा रही है, विकास किया जा रहा है। अभी अब हर जगह आप देखेंगे आपको सीसी रोड देखने को मिलेगा। सीसी रोड का मतलब कंक्रीट एंड सीमेंट की जो सड़कें बनाई जाती हैं, उनसे इसका तात्पर्य है। तो ऐसा नहीं है कि पक्की सड़कें जो हैं वो सिर्फ आपको विकसित देश में ही देखने को मिलेंगी, विकासशील देश में देखने को नहीं मिलेंगी। लेकिन इनकी जो फ्रिक्वेंसी है, मतलब अधिकता जो है, हम देखेंगे कि जितने भी विकसित देश हैं वहाँ पर इनकी हमको बहुत अधिक देख अधिकता जो है वो देखने को मिलती है। मतलब यहाँ पर क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। अधिकतर जो है पक्की सड़कें ही हमको विकसित देश में देखने को मिलेंगे। और जब हम विकासशील देश की बात करेंगे तो वहाँ पर भी हमको पक्की सड़कें देखने को मिलती हैं, लेकिन उनके ग्रामीण इलाके में, ग्रामीण क्षेत्र में हमको अधिकता मिलती है कच्ची सड़कों की। स्थल मार्गों में हमने देखा कि जो पशुओं के द्वारा या व्यक्तियों, मनुष्यों के द्वारा भी कुछ गाड़ियाँ जो हैं खींची जाती हैं। पशुओं के द्वारा खींची जाने वाली गाड़ियों में हमने देखा था कि बैलगाड़ी है, घोड़ा गाड़ी है। अगर आप ध्रुवीय क्षेत्रों में चले जाएं तो ध्रुवीय क्षेत्रों में देखेंगे चूँकि बर्फीला क्षेत्र होता है तो वहाँ पर स्लेज स्लेज नामक गाड़ियाँ जो हैं चलाई जाती हैं और वो किसके द्वारा खींची जाती हैं, उसका वाहक कौन होता है, आ, कुत्ते या रेनडियर जो हैं वो इसे खींच कर ले जाते हैं। ये हम आज भी देखते हैं, है ना। और वर्तमान में भी हम देखते हैं कि भाई जो व्यक्तियों, मनुष्यों के द्वारा खींची जाने वाली जो गाड़ियां हैं, आप कोलकाता चले जाएं तो वहाँ पर ये आपको बहुत अधिक देखने को मिलेंगे। तो इनकी स्थिति हमको ये मार्ग मार्ग के अनुसार या जगह के अनुसार जो है वो किया जाता है या विकास के ऊपर डिपेंड करता है।